नमस्ते दोस्तों, हठ योग में चार बंध बताए हैं, मूल बंध, उड्डियान बंध, जालंधर बंध और महाबंध। आज मैं आपको उड्डियान बंध के विषय में बताने जा रहा हूँ। उड्डियान का मतलब होता है ऊपर की तरफ उठना और बंध का मतलब होता है बांधना या रोक के रखना। इस बंध में हम सांस को बाहर छोड़कर पेट को अंदर खींचकर और ऊपर की तरफ उठाकर रोक के रखते हैं, इसीलिए इसको उड्डियान बंध कहा जाता है। उड्डियान बंध से आपके पेट में जितने भी ऑर्गन हैं उनकी बहुत अच्छे से मसाज होती है, चाहे वो लीवर हो, किडनी हो, पेनक्रियाज हो, छोटी आंत हो या फिर बड़ी आंत हो, यहाँ तक कि आपकी हार्ट की भी मसाज होती है, क्योंकि डायफ्राम ऊपर उठता है और हार्ट की मसाज होती है। तो इन सारे ऑर्गन के लिए ये बंद बहुत ही इफ़ेक्टिव है, बहुत ही उपयोगी है। पेट की जितनी भी बीमारी है उनके लिए ये रामबाण है। शुगर के लिए, डायबिटीज़ के लिए बहुत ही लाभकारी है। आपकी कॉन्स्टिपेशन ठीक होती है, इंडाइजेशन ठीक होती है, पेट की जठराग्नि बहुत तेज़ होती है, आपका तनाव दूर होता है, एंग्जाइटी ठीक होती है। लेकिन जिन लोगों को हार्ट की बीमारी है, आ, अल्सर है पेट में या फिर हर्निया की दिक्कत है, वे लोग इस बंध का अभ्यास नहीं कर सकते हैं। तो चलिए दोस्तों शुरू करते हैं इसका अभ्यास। आप किसी भी आसन में बैठेंगे, चाहे वो वज्रासन हो या पद्मासन या Siddhasana, और यहाँ तक कि आप खड़े होकर भी कर सकते हैं और लेट कर भी कर सकते हैं। यहाँ पर मैं पद्मासन में बैठा हूँ, घुटने ज़मीन पर लगे हुए हैं, हाथ बिल्कुल घुटनों के ऊपर हैं, सीधे हैं। सांस को आपने नाक से भरना है और देखिए ध्यान रखिएगा, ये अभ्यास हमेशा खाली पेट करेंगे आप। तो सांस को पहले लेना है इसमें, फिर झटके से छोड़कर पेट को खाली कर देना है और सांस को बाहर रोक के रखना है। और जितनी देर आप सांस को बाहर रोक सकते हैं उतनी देर पेट को अंदर खींचकर रोक के रखना है, ठीक है। उसके बाद जब आपको सांस लेने की इच्छा हो या सांस लेने की ज़रूरत पड़े, उसके लिए पहले उड्डियान बंध को छोड़ेंगे, फिर जालंधर बंध को खोलेंगे, उसके बाद सांस को लेना है। ऐसे नहीं करेंगे कि एकदम झटके से दोनों बंद खोल दिए और सांस को लिया। बहुत ज़बरदस्ती होल्ड नहीं करना है, जो आपकी क्षमता हो उसके अनुसार आपने सांस को बाहर रोकना है। ध्यान रखिएगा, सांस को बाहर रोक के रखना है। देखिए कैसे, आपने देखा, मैंने सांस को बाहर छोड़ा और बाहर रोक के रखा। जितनी देर बाहर रुकी रही उस दौरान मैंने बंद को लगा के रखा। जालंधर बंद भी साथ में लगाते हैं, साथ में दोनों बंद लगा के रखे। और जब मुझे लगा कि सांस मुझसे अब ज़्यादा देर नहीं रुकेगी तो मैंने पहले उड्डियान बंद को छोड़ा, उसके बाद जालंधर बंद को खोला और उसके बाद मैंने सांस को अंदर भरा। इसी क्रम से करना है, इसी तरह से करना है, झटके से नहीं करना। जैसे कुछ लोग करते हैं, ऐसे नहीं करेंगे। झटके से आपने छोड़ा और सांस को एकदम ले लिया। धैर्य के साथ जितनी देर आप रोक सकते हैं सांस को अंदर, बाहर और पेट को अंदर खींच सकते हैं, उतनी देर आपने रोक के रखना है। चलिए अब बात करते हैं उन लोगों की जो लोग बिगनर हैं, बिल्कुल नए हैं, वो नहीं जानते कि कैसे करना चाहिए। उन लोगों को हमेशा खड़े होकर अभ्यास को शुरुआत करनी चाहिए। खड़े होकर ये बंद लगाना और आसान हो जाता है। तो कैसे करेंगे, आपने एक से डेढ़ फीट का पैरों में फासला लेंगे अपनी हाइट के अनुसार, फिर थोड़ी सी नीज़ बेंड कर लेंगे, हाथों को नीज़ के ऊपर रखेंगे, हाथ बिल्कुल सीधे रखेंगे और स्पाइन भी सीधी रहेगी, ऐसे मोड़नी नहीं है, ठीक है। फिर आपने वही प्रोसेस करेंगे, सांस को नाक से लिया, मुंह से छोड़ा। आपने देखा इसमें आपने सांस को बाहर छोड़कर रोक लिया, फिर पेट को अंदर खींचा, जालंधर बंद भी लगा के रखा और जितनी देर आप अपनी क्षमता अनुसार रोक सकते हैं आपने पेट को रोकना है। शुरू शुरू में क्या होगा कि इतना अंदर नहीं जाएगा, तो ऐसा ज़रूरी नहीं है कि सबका इतना अंदर जाए, तो थोड़ा भी अंदर जाएगा, जैसे इतना अंदर भी जाएगा तो आप कोई बात नहीं, हल्के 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 जब यहाँ से मसल्स फ्लेक्सिबल होंगी और तब अंदर और अंदर जाएगा। कुछ लोगों का हो सकता है कि पेट बहुत बड़ा है, वो इस बंद का अभ्यास करना चाहते हैं, तो उनको मैं एक सलाह दूंगा कि Agnisaar kriya का वो अभ्यास करें, तो थोड़ा सा पेट कम हो जाएगा और मसल्स फ्लेक्सिबल हो जाएंगे। फिर इस बंद का अभ्यास करेंगे तो वो आसानी से लगा सकते हैं। तो दोस्तों ये था उड्डियान बंध का अभ्यास।
मुझे आशा है कि ये वीडियो आपको पसंद आया होगा और आपको अच्छा लगे तो लाइक कीजिएगा, अपने दोस्तों में भी शेयर कीजिएगा, क्योंकि ये पेट की समस्या के लिए बहुत ही उपयोगी है। तो दोस्तों आज के लिए इतना ही, मिलते हैं फिर अगली वीडियो में। तब तक के लिए जय हिंद, जय भारत।